हालो स्टूरेंट इस संजीर जान यूर ओनलाइन टूटर वेलकमिंगे विछो और यूटूब चैनल और इस टूपिक सिन बायनोकुलर विजिन इपया है तो बायनोकुलर विजिन इन ए इसमें हम बायनोकुलर को इंटरेक्शन पड़ेंगे और पॉनसेट जानेंगे की बाय पनी एक चीजको हम दो हमरे पास लाखे होते हैं और कोई पिक चीज होता तो यह चीजको हम देखे हैं यह सहां मैं तो एक पेन को जो हम देख रहा है तो हम दोनों हाफ आपकास से तो हम उसको हम बाइनoupal visiting करते हैं मतलब मतलब तहां सप्ष् i Man of seeing one object with two eyes is known as binocular vision right or such type of vision can be seen in the human human में तो देखने को मलता है इसके अलावा भी dogs cat cats and apes जो होते हैं उसमें यह binocular vision देखने को मलता है right what is advantages तो advantages के है binocular vision के तो it helps to determine the distance between the object and their size यानि किसी भी चीज को जो हम देखने हैं तो binocular vision से exactly कौन सा से किसी भी object का कैसा shape है what is its shape shape कैसा है उस shape को बारे में हम जान पाते हैं right और दूसरा चीज की जो वीवर है viewer मतलब जो देख रहा उससे उस object की का distance कितना है वो भी हमें पता चल जाता है तो basically object का distance और उसका size कैसा है यह हमें पता चलता है binocular vision की वेज़ से अगर binocular vision नहीं रहता तो exactly कितना दूर में हैं कितने पास में हैं कितना नजदीक हैं कितना और जाना है यह जो distance वाली बात है तो यह चीज़ हम नहीं समझ पाते हैं तो this is possible only for binocular vision right और जो हम देखते हैं कोई चीज बारा है कोई छोटा है कोई टॉल है कोई शॉट है कोई fat है तो यह जो size जो depend करता है तो size जो हम लोग पता कर लेते किसी object है exactly कौन से size में है कौन से safe है कौन से size है तो that is nothing that is possible only due to the binocular vision right समझ माया और दूसरा चीज इस इट प्रवाइट जीडी जनी तू दैमेंशन वीजन तू दैमेंशन वीजन हमें देखने को मिलता है that means कोई भी एक चीज होता है जिसका लेंद रहता है ब्रेथ रहता है और है और है तो यह तीनों चीज को जो हम देखते हैं तो वह possible होता है किसकी वेयर से बैने क्विजन को तो ट्रीडियमेशन मतलब लेंद वेट और हाई एक उसस एक एक आपके लिए जा सेक्सित्ट वेट जो है जैसे गहरा ही या उंचा ही किसीच को कितना गहरा है कोई चीज कितना उंच्छा है ठीक इसीच का पता हम बैने क्विजन से पता कर सकते हैं तो ब एक विजन होता है जिसे हम मोनो कुलर विजन कहते है और किस तरह के लिविंग और इसका देख लेते हैं तो as you see that is the molecular sorry monocular vision the monocular vision as you see definition the vision in which two eyes are used separately on two different field of vision simultaneously is called monocular vision तब एक ही समय में अप दो आँखों से दो चीज़ को एक साथ ही देख रहे हैं साथ ही साथ आप left side में भी देख रहे हैं right side में भी देख रहे हैं जो binocular vision में possible नहीं है तो समझ माया कि the vision in which two eyes are used दो हमारे जो आखे हमारे नहीं जो यूज करते हैं कि जिनके दो आखे हैं वो यूज करते हैं सेपरेटली अलग अलग अगर लेफ्ट वाला आई है तो लेफ्ट की तरफ देखता है राइट वाला आई है तो राइट की तरफ देखता है ऐसा नहीं कि लेफ्ट राइट है तो वाहता को वीजियन को हम कहते हैं Monopolar Vision, समझ माया है, the Vision in which two eyes are used separately on two different fields of vision simultaneously is called Monopolar Vision, यह कैसमेच में अदेखने को मलता है it is found in the fishish, birds, bats, rabbits, lizard, horses, right तो इन सब में आप समझ दो, किये दो आखें, दो आखें दो अलावलक field में use करते हैं here the advantages क्या है wide field vision तो पहला advantage है wide field बहुत monocular vision में हम ज्यादा देख सकते हैं हम नहीं इस example जिसका दिया गया है तो वह ज्यादा दूर तक देख सकें ज्यादा wide area को cover कर सकते हैं right and जिसकी वैसे enable them to respond quickly to any danger इसलिए अगर left side से आता है तो right side की तरफ देखते हुए वह left side देख सकते हैं लेट side की तरफ देखते हैं उसारे हो रांग क्या हो पिर और और एक डिसएवंटिज है कि डिफ पर्शिप्स इन लोगों का सही नहीं रहता है मनोकुलर विजिन क्योंकि उनके गहराई कितनी हैं मुचाही कितनी हैं वो विजिन नहीं होता है ठीक है तो आई होग आप लोगो यह मनोकुलर विजिन भी समय में आया होगा बहुत एजी सब्सक्राइब बच्छों तो एक डिफरेंसेस आप लिख लोगे ठीक है फिर मैं कुछ डिफरेंसेस बता रहा हूं और आप लोग और इसमें भी दो तीन जो मैं बताया हूं आई होग आप और दो मिनिमन दो और तीन एडवनिजिस तो शरी डिफरेंसेस तो आप एड करी स लग्र जिपाते हैं और चले देख लेते हैं कुछ डिफरेंस क्या है मोनोड़े विजन में तो सिंपल सी बात है let's see that is the difference between the binocular and monocular vision तो पहला चीज है कि differences क्या है as you see तो binocular vision में क्या होता है eyes are located in the front head यह अगर head है यह अगर head है तो front सामने की दर आप डाता है जैसे आदमी का होता है ठीक है and focus eyes are located in the front of the head and both eyes are focused to the common visual side ठीक है तो यह एक common चीज को देखते हैं यहां पर common चीज है ठीक है तो दौनों eyes से एक ही चीज को देखते हैं यह वाला इस तरह से राइट और eyes are located on the side of the head मानलों यह head है ठीक है तो इधर एक side में डाता है और इधर एक side में डाता है देखते हो गिरिगट के साथ के तो इधर से क्या करता है यह वाला portion देखेगा यह वाला area और इधर से यह वाला यह वाला area को देखेगा इस तरह से राइट तो eyes are located on the sides तो हमने क्या देखा कि और इनके एक ही common visual field होता है इनका common visual field होता है जब इसका two separated visual field होता है right now let's see second differences here the field of the vision overlapped since both the eye are very close तो very close होने की वैसे आंख बहुत close होने की वैसे उसके जो eyes है उसके जो vision है वो overlap हो जाते है but there is no overlap vision तो in this vision perception of death and distance is better अगर हमें किसी depth का persistence पता करना है या distance पता करना है तो उसके लिए हमें binocular vision best रहता है ठीक है और यह inaccurate है यह accurate होता है यह inaccurate रहता है और यह वहाल सारे question इसमें आपको question add कर सकते हो differences right तो minimum five upload लिखके submit करो गए now we move to the next topic की हम देखते कैसे है how do how do we able to see any object कैसे हम देख सकते हैं हम लोग जान चुके हैं आए के सारे बार different parts के बारे में अब उस different parts से किसका क्या काम होता हो भी जान चुके हैं तो उसी की help से हम समझेंगे कैसे कोई चीज हम देख सकते हैं तो how the vision occur in the map तो जैसे आप जानते हो कि vision occur when the light enter into the eye through the people's तो यह people आपको दिख रहा है यह वाला portion है तो यह जब यही चीज यहां पे दिखाया जा रहा है आपको देख लीजे यह पत्ता है ठीक है तो यह पत्ता का यहां से इतना ही जा रहा देखे पीपल के अंदर से यह जारा जा रहा है और lens क्या करता है यह फोकस पर जाता है यह वाला फोकस है ठीक है और यहां से यह वर्टिकली ऑपोसिट हो उल्टा हो जाता है लेंस का यही नहीं मैं जानती ही हो कि लेंस और इमेज बनाता है वह वर्टिकल और इरेक्ट बनाता है वर्टिकल और इरेक्ट बनाता है तो वैसा ही होता है यहां पे तो तो यह हम लोग पर चुके हैं कि कितना light जाएगा कितना amount of light जाएगा वह आइडिस और जैब जैब रहे हैं कितना light प्रीज्ड हो जाना एक जाना है twent यहां पर आते हुए देखो यह रही आपको यह पहले पर चुके हैं यह लो जो दिख रहा है तो रेजी ना के यह जो फोई बाज हो था जिसे हम यह यहां पर आके वह बहुत अच्छी तरह सब्सक्राइब करें तो यह समझ लेते हैं तो यहां से फिर ऑप्टिक नर्फ अप्टिक नर्फ अप्टिक नर्फ अप्टिक नर्फ है वह ब्रेन की तरफ लेगे आते हैं ब्रेन उसको समझता है और समझ के फिर क्या करता है फिर वापस यहां पर भेजता है और ऐसा हम इमेज को फिर समझ पाते हैं तब हमें इमेज देखता है और यह जो काम होता है बहुत fast होता है very fast ठीक है तो which work together to form the image into the electrical energy which is sent to the optic disc to the on the retina and transfer by electric pulses along the optic nerves to be associated with the brain और इस तरह से हम किसी चीज़को देख पाते हैं ठीक है तो that is how the vision is आपने मैं राइट तो इस तरह से हम देखते हैं और इस तरह से हम कोई चीज़ को देख पाते हैं राइट तो आई होब आप लोगो समझ माया होगा तो तो थेंक यू फॉर वाचिंग सी यू अगें बई